Hello friends, Arvik tuition classes में आप लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चों को पढ़ने के लिए कैसे मोटिवेट करें। फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है कि बच्चों को अच्छी तैयारी करवाने के बाद या बच्चे अपनी अच्छी मेहनत करते हैं उसके बाद भी उनके मार्क्स नहीं आ पाते। इसका कारण यह नहीं है कि उन्हें कुछ भी नहीं आता है। कई बार पेरेंट्स को लगता है कि बच्चे के अगर मार्क्स नहीं आए तो it means उन्हें कुछ भी नहीं आता। इसलिए आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना चाहिए। बच्चे ने जो कोशिश और जो मेहनत की है आपको उसकी तारीफ़ करनी चाहिए। अगर आप बच्चों को ऐसे धीरे धीरे मोटिवेट करते रहेंगे तो वो अपना स्कोर धीरे धीरे इम्प्रूव करेंगे। उन्हें डेली अपने स्कोर या नंबरों के लिए कोई भी दबाव न बनाएं। फ्रेंड्स देखिए, मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहती हूँ कि कई बार क्या होता है कि जैसे बच्चे के यूटिंग हुए, बच्चे ने ट्वेंटी में से नाइनटीन स्कोर किया, एटीन किया, सेवनटीन किया, मतलब बच्चे ने हर सब्जेक्ट में फुल मार्क्स स्कोर किए, बट अगर उसके एक या दो सब्जेक्ट में भी थोड़े बहुत दो तीन नंबर भी कम रहते हैं तो पेरेंट्स को ये रहता है कि उसके बच्चे के मार्क्स कटे तो कटे कैसे। मतलब ये बिल्कुल भी सही नहीं है। नंबरों के लिए बच्चे पर ज़्यादा दबाव न बनाएं। ये मैं मानती हूँ कि मार्क्स की हमारे इसमें बहुत ज़्यादा वैल्यू है, बट इतना प्रेशर बच्चे के ऊपर नहीं बनाना। ऐसे ही tution से रिलेटेड अच्छी अच्छी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग अपना शुरू करते हैं। ये साथ ही आपने डायग्राम ड्रॉ किया है। ओके, डायग्राम दिखाइए अपना,
ये photosynthesis diagram.
देखिए। Okay, जोर से बोल के बताइए आपने कौन सा डायग्राम ड्रॉ किया है।
This is a, a photosynthesis diagram
okay, देखिए कितना अच्छा डायग्राम इन्होंने ड्रॉ किया है बच्चे ने।
and this is leaf diagram.
Yes, Leaf. Okay, इस क्या क्या ड्रॉ किया आपने?
Leaf diagram.
Okay, देखिए कितना अच्छा बनाया बच्चे। Yes, very good. ऐसे ही आप डायग्राम की भी प्रैक्टिस करवाते रहिए बीच बीच में। ओके बेटा, very good, well done. Next work कीजिए। ओके बेटा, रीडिंग कीजिए फटाफट से।
गुजरात के जूनागढ़ में एक गांव है लोधावा। इस गांव में गेटीलाल नाम का एक व्यक्ति रहता है।
Speak loudly.
उसे उसने एक साहूकार से सौ रुपये उधार ले रखे थे। साहूकार रुपयों का तगाजा करता रहता था। गेटीलाल की नीयत में खोट थी। वह अपने सपने में भी नहीं साहूकार के पैसे लौटाने की बात नहीं सोचता था। साहूकार जब अपनी उगाही के लिए आता, गेटीलाल उल्टी सीधी जवाब उल्टा सीधा जवाब देकर उसे टाल देता था।
साहूकार तगाजा करते करते थक गया था। एक दिन साहूकार बगल में बहीखाता दबाए गेंदीलाल के घर पर जा धमकाया। देखा, सामने उसका बेटा घर के बाहर खड़ा था। साहूकार ने उससे पूछा, क्या गेंदीलाल घर में है? गेंदीलाल।
ओके बेटा, very good, well done. Friends देखिए, ये मैंने बच्चे का फॉर्मेट पहले से ही रेडी कर रखा है, ये मैं उनको देती हूँ करने के लिए। अब मैं नेक्स्ट देखती हूँ बच्चे ने क्या कुछ किया है। ये इनका जीके का एग्ज़ाम है, इसलिए indoor game, outdoor game, musical instrument ये सब लर्न करवाना है। ये बच्चा करके भी आ गया। देखिए इन्होंने थोड़ी मिस्टेक की है तो हम एक बार उनको दोबारा देते हैं इनको ठीक करने के लिए। बच्चे ऐसे अगर हम धीरे धीरे प्रैक्टिस करवाएंगे तो वो लिखना सीख जाते हैं। देखिए ख की फॉर्मेशन बच्चे ने कितने अच्छे से की है। ख सिखाना बच्चे को बहुत ही आसान है। देखिए आप दो पहले दो डॉट लगाइए, फिर तीन डॉट लगाइए। पहली डॉट में आप हाफ सर्कल बनवाइए, फिर standing line and then curve. देखिए कितने आसान तरीके से हमें बच्चों को ख बनाना सिखा सकते हैं। अगर हम ऐसे ही बच्चों को डॉट पर प्रैक्टिस करवाते हैं तो स्टार्टिंग में तो बच्चे जल्दी लिखना सीख जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने गुड़िया को ख खरगोश लिखना सिखाया है। देखो कितने अच्छे से वो ख खरगोश लिख पा रहे हैं। देखिए, यस, वेरी गुड बेटा, एक बार और लिख दो, ख खरगोश।
छह खरगोश।
Very good, good girl, very good. आपने क्या राइट किया गुन्नू?
छह खरगोश।
गुन्नू क्या राइट किया? ख खरगोश, गुड, वेरी गुड। इस तरीके से अगर आप बच्चे को लिखना सिखाते हैं तो वो जल्दी लिखना सीख जाते हैं, है ना बेटा? बोले यस। और नेम बताइए जल्दी से बेटा।
टाइगर,
यस, और लोयन,
लॉयन,
और बोलिए
भालू,
यस। भालू को क्या बोलते हैं? बियर, गोरिल्ला।
बियर, मधुमक्खी।
ओके, आप है ना मुझे टाइगर की स्पेलिंग बता दो या लोयन की।
L L I O N.
Okay, और टाइगर की बताओ।
Tiger.
Tiger की नहीं बता पा रहे। सेंस ऑर्गन होते हैं, how many sense organ we have? कितने सेंस ऑर्गन होते हैं?
Five.
Five. चलो नाम बताओ उनके।
Wall,
आई ना, सेंस ऑर्गन जो जिसे हम फील करते हैं, eyes,
eyes, nose,
ears, yes, skin,
skin, tongue.
तरीका।
फ्रेंड्स देखिए, ये मेरे साथ स्टूडेंट हैं। In which class do you study बेटा?
First sunflower.
Okay, इनसे ये हमें कुछ रीडिंग करके दिखाएंगे। अब रीडिंग करिए कीजिए बेटा, फर्स्ट लाइन की रीडिंग करो। Yes,
To read, to read a st- story book. Ears, eyes.
eyes, speak loudly, थोड़ा सा जोर से बोलिए।
Speak loudly. Speak to
नहीं, मैं आपको बोल रही हूँ स्पीक लाउडली, आपको थोड़ा सा जोर से बोलना है। ओके, ये सेकंड रीड कीजिए।
to to li- listen listen to a song.
Listen song.
Ears.
Okay, yes Naitik.
To write your classwork.
Your
Hands.
hands. Yes, next कीजिए।
To run, to run in the garden.
In the
Legs.
yes to off a candle mouth.
To blow off a candle. Mouth.
Okay, yes, very good बेटा, वेल डन। ये रीड कीजिए, क्या है?
First,
organs. Yes, या नहीं, ये ऑर्गन्स, ये क्या है? What is this?
body has, has many parts.
Yes, okay, yes बेटा, गुड रीडिंग। यस, ओके बेटा, आपका किस चीज़ का एग्ज़ाम है?
G K
okay, कौन सा चैप्टर लर्न किया आपने अभी?
sixteen.
Okay, सुन लो फिर।
Yes ma'am.
Okay, सुनाइए। Which is which of the following has largest volume?
Volume discrete.
Okay, मैं आपको ऑप्शन देती हूँ, listen. One litre juice can.
One litre juice can.
Okay, very good. ऐसे नहीं, ये बताइए, which of the following food item is not a plant product?
Ice cream.
Okay, very good. Switching off the T V and A C when you leave a room is a way to save energy.
Save energy.
Okay, save energy कैसे होगी बेटा, तुम फैन ऑफ कर दोगे तो? एंड
हाँ, क्योंकि सेव एनर्जी इसलिए होगी, ज़्यादा फैन नहीं चलाएंगे इसलिए, और ना ए सी चलाएंगे, इसलिए सेव एनर्जी बची रहेगी उसकी।
ओके, क्योंकि वह वो उनको चलाने के लिए हमें इलेक्ट्रिक वो एनर्जी चाहिए होती है ना Fan को, इसलिए अगर बंद अगर हम स्विच ऑफ कर देंगे तो वो हमारी सेव रहेगी।
Yes ma'am.
अच्छा, मुझे ये बताइए, ओके नेक्स्ट मैं आपसे सुनती हूँ। ओके, कोई बात नहीं, आपको आता है। ओके, नहीं क्या जो नॉलेज है बेटा ये तो। An example of green house gas, green house gas कौन सी है इसमें से बताइए? Hydrogen, nitrogen, oxygen, carbon dioxide.
मैं बताती हूँ आपको।
Oxygen.
हमारे पास जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं, जो ग्रीन हाउस गैसेज है, देखो मैं लिख के बताती हूँ आपको। ग्रीन हाउस गैसेज देखिए, ग्रीन हाउस गैसेज कौन सी है हमारे पास? एक तो होती है carbon dioxide, methane, okay, mainly आप लोगों के लिए अभी छोटी क्लास में ये है कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, ठीक है, ओके। वैसे एक और भी होती है, वो फिर आगे चल के पता लगेगी आपको। अभी अभी के लिए आप कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन याद करो, ठीक है। बताइए what is dry ice? Dry ice क्या होती है? जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है वो सॉलिड फॉर्म में जब हो, carbon dioxide in a solid form, okay. अच्छा ये मुझे बताइए, gas is necessary for burning of matter, जलने में कौन सी गैस हेल्प करती है, ऑक्सीजन या कार्बन डाइऑक्साइड?
Carbon dioxide.
No, जो हमारी ऑक्सीजन जो हम लेते हैं वही गैस किस में हेल्प करती है? जलने में, मतलब बर्निंग में हेल्प करती है। आप देखो कई बार जैसे आपने इसके एक्सपेरिमेंट भी होता है, कैसे एक मोमबत्ती लोगे, उसको आप क्या करोगे, कैंडल को कैंडल को जला के छोड़ दोगे, वो जलती रहेगी। फिर आप क्या करोगे, एक गिलास लोगे, गिलास को क्या करोगे, कैंडल के ऊपर उल्टा रख दोगे, तो क्या होगा, थोड़ी देर में जो अंदर की ऑक्सीजन थी वो ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि वो तो सारी जलने में कैंडल ने ले लिया है। फिर क्या होगा, मोमबत्ती बुझ जाएगी। It means क्या हुआ, मोमबत्ती को जलने के लिए ऑक्सीजन चाहिए होती है, ओके। इसलिए आपको क्या पता लगता है इस एक्सपेरिमेंट से, oxygen is necessary for burning, okay, याद रखना है बेटा। पर आप ये इसी पेज को एक बार दोबारा से कीजिए, ओके। ये आएगा ना आपके, नहीं आ रहा अभी, ओके। फ्रेंड्स देखिए, बच्चों को जब हम माइनस के सम देते हैं तो सिंपल वाले सम तो कर लेते हैं, बट ये स्टोरी सम जब भी देते हैं वो कुछ ना कुछ डिफ़िकल्टी इसमें करके लाते हैं। देखिए ये सम था बेटा, Rahul has one seventy five marbles, he wants to increase his marble collection of three eighty, how many more marbles does Rahul need to collect. Okay, आपको देखिए यहाँ से क्या समझ में आ रहा है, one seventy five marble at present Rahul के पास कितने हैं, वन सेवेंटी फाइव, और number of marbles Rahul wants to कितने चाहते हैं वो, थ्री एटी। तो आपको क्या करना है, three eighty minus one seventy five, क्या करोगे, number of marble he need to collect, तो कितना होगा, number of marble he need to collect, okay. देखिए two zero five, okay. Story sum है, आपने थोड़ा रॉन्ग कर दिया, एक बार से दोबारा करके आओगे इसे।
Friends, story समय बच्चे दिक्कत करते हैं, इसलिए उनको बार बार करवाने की जरूरत पड़ती है। वो माइनस की जगह प्लस और प्लस की जगह माइनस करके आ जाते हैं। ओके बेटा, दोबारा कीजिए, do again. Plus article है, इनको लर्न करने के लिए दिया था, देखते हैं हमें कितना सुना पाते हैं। Start.
Subhash Chandra Bose was famous by the name of Netaji.
Very good.
He he was born on twenty-third of January eighteen ninety-seven and
Cuttack.
there at Cuttack. Their father name his father name is Janki Nath Bose and mother name is Prabhavati Bose.
His father. Yes
He he have high sense of of self respect
बेटा, वो जा चुके हैं ना, तो उसके लिए हैड यूज करोगे, have नहीं।
and
He had a high sense of self respect.
he had a high sense of self respect and he died in he died in
Eighteenth August
eighteen August eighteen August nineteen forty-five in plane crash.
nineteen forty five. Okay, very good, well done. Do clapping, clapping करो सभी। ओके, बहुत अच्छी कोशिश की है बेटा, बट एक दो लाइनें मिस हुई हैं, उनको अभी और कर लेना। Okay, very good, well done. आने के लिए बेटा क्या आपका शो शो हाँ बुक एक्सरसाइज दोनों नोटबुक में है, ये क्या करा किया अब आ गया, ध्यान से क्या करो बेटा। Okay done. ये बताना, mention five different type of activity that people perform to earn their livelihood. Five, ये question, five different type of activity.
Ma'am ये वाला क्वेश्चन
Compare the different type of houses found in urban and rural area.
Houses found in urban and rural urban area there uh, where you can accommodate a
Larger population in a smaller area. Houses like skyscrapers, apartments, residential towers, and multi-story are found in are found in urban neighborhoods. Uh,
ये बताइए, dash is the primary source of livelihood for people in rural neighbourhoods. ध्यान से सुनो, what is the primary source of livelihood for people in the rural neighbourhood. एक बार इसे ना स्टॉप कराओ तुम बीच नीचे वाले बटन से जाके।
फ्रेंड्स, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
साथी क्या कर रहे हो?
और बीच-बीच में बच्चों को motivate कीजिए और उनसे Drawing वगैरह भी बनवाते
I am drawing fish Madhumaniya.
फिश
रहिए। फ्रेंड्स देखिए, लास्ट में एक ही बात कहना चाहूँगी, अगर tution से रिलेटेड आप कोई भी हेल्प लेना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर आकर आप मेरी वीडियो देख सकते हैं ताकि आप भी अपना tution सेंटर अच्छे से रन कर पाएँ।
दिखाओ, आप आगे आओ ना, वहाँ क्या कर रहे हो? यस सात्विक,
बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।
ऐसे यार मेरे को।